यह एक तरह का भाव है या इसको आप परतिकिरे कह सकते हो जब किसी कोई व्यक्ति जो आप चाहते हो किसी जगह पे बस्तित रहे लेकिन उपस्तित नहीं होता है तो दुख जो प्रकेट करते हो तो उसको हम उन्हों कहते हैं I miss you यह किसी किल भी हो सकता है, family member के लिए हो सकता है, close friend, lover या आपकी पती या पतनी के लिए हो सकता है या ऐसे किसी भी व्यक्ति को हो सकता है जो जिसको आप काफी प्रिये मानते हो इसका हिंदी मतलब होता है मुझे आपकी याद आती है अगर कोई आपसे कहें कि I miss you तो इसका काफी अच्छा reply का आप कर सकते हो I miss you too अगर आपके English के vocabulary का आपको strong करना है तो एक काफी अच्छी किताब है जो मैं आपको recommend करना चाहूंगा जिसका link मैं डिस्क्रिप्शे में दे रखा है आप उसको check कर सकते हो और मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो में एक और नए वर्ट के साथ thanks for watching this video